Hello friends, welcome to Mahakal free job. And ये वाला जो वीडियो है इसके लिए बहुत दिन तक मैं इंतज़ार हुआ था, ठीक है, समथिंग पंद्रह से बीस दिन हो गया है और अब जाके जो है ये वीडियो बना। प्रॉपरली मैं इसमें ए टू जेड बता दूँगा कैसे क्या करना है और किस टाइप से आपको एडमिशन लेना है, ठीक है। और हम लोग अभी सबसे पहले हम लोग टॉपिक पे बात करेंगे कि यहाँ पे जैसे मैंने लिखा हुआ है थंबनेल में Airport लिखा हुआ है, metro train, bullet train, office work, call centre, airlines, work from home, work from office, ITI, diploma, B voc, D voc, यानी इसके अलावा और बहुत सारे ऐसे होते हैं जहाँ पे लोगों को नीड होती है कि जॉब करना, ठीक है। उस सेक्टर में जाना उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि हो सकता है उन्होंने उसी आधार पे कहीं पे Experience लिया हो और अगर कोई फ्रेशर अगर है तो उसको कहाँ पे और किस टाइप से ज्वाइन करना है, ठीक है, कैसे मेंबरशिप होगी। ध्यान रहे पूरा वीडियो को सुनना अच्छे से तो पता चल जाएगा। यहाँ पे मैं इतना ज़रूर एक बात मैं लिख के दे सकता हूँ, मैं किसी Other job में तो लिख के नहीं देता हूँ, लेकिन इसमें मैं डेफिनेटली मैं लिख के दे सकता हूँ। कोई भी अगर ये बोलना चाहेगा कि क्या इस कोर्स के बाद में जॉब लगेगी, इसकी क्या गारंटी है, ठीक है, तो मैं उसको सिर्फ एक ही बात बोलूँगा कि आप डेफिनेटली मुझसे लिखवा के ले जाना कि भाई मैं आपको कोर्स के साथ में जॉब भी दूँगा। जॉब तो मेरे पास में बहुत सारी पड़ी है, लेकिन उसके लिए स्किल्स नहीं है लोगों के पास में, ठीक है। प्रॉपरली समझाऊंगा, वीडियो थोड़ा बड़ा रहेगा लेकिन अच्छे से आप लोग समझ लेना तो पता चल जाएगा। गवर्नमेंट प्रोजेक्ट का जॉब भी इसके अंदर में अवेलेबल है, ठीक है, और मैंने इसमें बहुत सारा इंक्लूडिंग अदर भी किया है, ठीक है। जैसा कि मैंने यहाँ पे सैलरी जो लिखा हुआ है सोलह हज़ार से लेकर तो पचास हज़ार, ए टू जेड एजुकेशन, मतलब कि कोई अनपढ़ व्यक्ति भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है, ठीक है। फ्री जॉब रहेगा, <clears throat> ध्यान रहे ये मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि आपका जो जॉब का पैसा किसी भी प्रकार का नहीं लिया जाएगा, ठीक है। ओनली फॉर रहेगा, ये कोर्स का फीस रहेगा जो कि मिनिमम में रहेगा। बाकी ऑफलाइन भी आप करना चाहो चाहे ऑनलाइन आप करना चाहो। अगर कोई बोलता है बोले कि मैं बहुत ज़्यादा दूर से बिलोंग करता हूँ, ठीक है, मैं नहीं आ पाऊँगा, तो डेफिनेटली वो ऑनलाइन भी कर सकता है। ऑनलाइन कैसे पढ़ेगा, यूट्यूब के माध्यम से मैं उसको पढ़ाऊँगा, मतलब मेरे खुद के यूट्यूब चैनल पर मैं वीडियो अपलोड करूँगा और जो बंदा एडमिशन लेगा सिर्फ वही बंदा वीडियो को देख पाएगा, मतलब अदर कोई भी पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा उसमें, ठीक है। मतलब बिना एडमिशन का कोई भी वीडियोस नहीं देख पाएगा, ठीक है। कहने का मतलब ये था ए टू जेड एजुकेशन। और यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है पर्मानेंट जॉब। अब मैंने ये क्यों लिखा है, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज एम्प्लॉयर तो बनाती है, है ना, लेकिन सबसे ज़्यादा आप लोगों ने देखे होंगे बहुत सारे यूट्यूबर्स भी है जहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर की जॉब अधिकतर आती है, ठीक है। और मैंने कुछ कंपनीज ऐसी डिसाइड करके रखी हुई है जहाँ पे आपको परमानेंटली एम्प्लॉयर बनाया जाएगा, लेकिन कैसे बनते हैं, क्या प्रोसेस रहता है, वो किसी को नहीं पता है, ठीक है। और किसी को पता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पता हो तो डेफिनेटली मैं उसको यहाँ पे बता दूंगा, ठीक है। तो हम लोग चलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन में, टॉपिक पे आते हैं हम लोग। यहाँ पे है एडमिशन चालू इंडिया का पहला कोर्स, मैंने इसलिए लिखा हुआ है, ठीक है। इंडिया का पहला कोर्स मैंने इसलिए लिखा हुआ है, हालांकि इसके पहले बहुत सारे कोर्स बना चुके हैं इंडिया में, लेकिन मैंने पहला कोर्स इसलिए लिखा है इंडिया में क्योंकि यहाँ पे मैंने बहुत सारी जितने भी जो मैंने लिखा हुआ है metro train, bullet train, airport, office work, work from home, customer care है ना, और Call center है, गवर्नमेंट प्रोजेक्ट है, स्पोकन इंग्लिश, ये सारी ना एक ही में ऐड कर दी है, इसलिए इंडिया का पहला है। अब आप लोगों ने बहुत सारे कोर्सेज देखे होंगे जहाँ पे स्पोकन इंग्लिश अलग किया जाता है, ठीक है, और किसी और का ट्रेनिंग अलग अलग देते हैं, ठीक है। जैसे कि interview भी क्रैक अगर करवाए जाते हैं तो interview के लिए अलग डिपार्टमेंट रख दिया जाता है, है ना, या फिर कोई अलग कोचिंग सेंटर रहता है, इस टाइप से। खासकर स्पोकन इंग्लिश में कभी भी ये वाले आपको अनुभव नहीं मिल पाएंगे, मेट्रो रेल के, Bullet train के, Airport के, ठीक है। मेरे चैनल पे सबसे ज़्यादा Mahakal free job, Mahakal job training और एक और है आपकी मिनी करके, और एक और है जॉब वर्क एंड L&T। आप चारों वीडियो, आप चारों यूट्यूब चैनल पे आप देखोगे सबसे ज़्यादा मेट्रो रेल, Bullet train की जॉब आती है, ठीक है, और पेरोल पे आती है, पेरोल मतलब एम्प्लॉयर पे, ठीक है। और अभी जो है मैं यहाँ पे कुछ एक्सप्लेन ज़रूर करूँगा, लेकिन आपको समझना ज़रूरी है, ठीक है। वो कैसे होगा, चलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन पे। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग कोर्स को आ, सभी को अच्छी तरीके से हम लोग समझ लेते हैं। ज़्यादा बड़ा मैं इस वीडियो को करना नहीं चाहूँगा, क्योंकि कोर्स के अंदर में मैं फिर आपको जो भी जितने भी जो वीडियोस बनेंगे, ठीक है, मैं वीडियो के माध्यम से मैं आपको प्रॉपरली समझाते जाऊँगा और पढ़ाते जाऊँगा, ठीक है। मैं अकेला ही इसमें पढ़ाऊँगा, हो सकता है तो एक दो ट्रेनर और ऐड हो सकते हैं, ठीक है, वो कब होंगे आगे चल के, ठीक है। और उसके बाद में बहुत एक लड़का था, ठीक है, बहुत सारे लोगों ने कमेंट तो किया था, अच्छा किया था, लेकिन उसमें से एक लड़का ने सिर्फ एक ही कमेंट किया था, शायद देखा होगा, मैंने उस बंदे का कमेंट डिलीट नहीं किया था, ठीक है। मुझे पता था मैंने कि उसका जो कमेंट था वो कमेंट मुझे दिखाना था लोगों को, ठीक है। उसने कमेंट में सिर्फ एक चीज़ गलत लिख दी थी, क्या लिखी थी कि भाई इसके कोर्स के चक्कर में मत पढ़ना, ठीक है। तो इसका मतलब तो साफ हुआ भाई कि मत पढ़ो मतलब मत पढ़ो, ठीक है। लेकिन लोगों को अगर बेनिफिट अगर मिला ना, तो फिर मैं उस लड़के का नंबर निकाल के मैं फिर क्या क्या कहूँगा वो तो आप लोग जानते ही हो फिर, ठीक है। कोशिश रहेगा मेरा मैं उस बंदे का नंबर निकाल लूँ, यूट्यूब आईडी भले उसने कहाँ से फेक आईडी से उसने कमेंट किया था तो मैंने देख लिया था, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि नंबर निकल जाए, ठीक है। क्योंकि मैं यहाँ पे हर एक कोर्स का मैं हर एक प्रूफ भी दूंगा, जॉब कितनों की लग, लगेगी वो भी मैं प्रूफ दूंगा, ठीक है। और यहाँ पे एक अच्छा बात रहेगा कि जितने लोग एडमिशन लेंगे ना, वो प्रॉपरली मेरे खुद के तरीके से वो जाएगा कंपनी के अंदर, जॉब भी पाएगा, घर बैठे हो चाहे कहीं और हो। चलते हैं इन्फॉर्मेशन पे, ठीक है। यहाँ से है स्टार्टिंग English Spoken Class. ये क्या है, सबसे मेन जड़ आता है, बहुत सारी कंपनी में इंग्लिश की मांग चलती है, क्योंकि अभी वर्तमान में इंडिया डिजिटल इंडिया में जाने वाला है और बहुत सारे यहाँ पे इंग्लिश की मांग करते हैं, चाहे कोई भी कंपनी हो। हर एक कंपनी, कुछ कुछ कंपनी जो ठेकेदारी पे चलती है वो इंग्लिश की मांग नहीं करती, वो तो अनपढ़ को भी जॉब दे देते हैं, ठीक है। लेकिन स्पोकन इंग्लिश अगर आपके पास में अगर है तो आप बीपीओ से लेकर Call center से लेकर Work from home से लेकर Work from office तक में हर एक तरीके का वो कस्टमर केयर हो, चाहे वॉइस प्रोसेस चाहे चैट प्रोसेस हो, ठीक है।
सब दूर आपका स्पोकन इंग्लिश मेन होता है, ठीक है। अगर यकीन नहीं हो तो खुद गूगल करो, खुद यूट्यूब करो, ठीक है। अगर मैं अगर झूठ बोलूँगा तो डेफिनेटली आप हर एक चीज़ को आप डेफिनेटली गूगल और यूट्यूब करते रहना, ठीक है। चाहे आप किसी से एक लोग से नहीं, एक हज़ार लोगों से सलाह लो और मेरा वीडियो उसको दिखाओ और उससे पूछो क्या ये बंदा सही बोल रहा है गलत बोल रहा है। अगर मैं गलत बोलूँगा तो डेफिनेटली कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। तो ये मेन होता है आपका English Spoken Class, ठीक है। अगर किसी को करना हो तो मुझे बताना, ठीक है। बहुत मिनिमम जो रहेगा उसका फीस रहेगा कोर्स का, जो कि आपको हर मंथ में आपको सिखाया जाएगा। कोशिश करूँगा कि मैं छः महीने एक साल तक में मैं कोर्स को नहीं चलाऊँगा। कहने का मतलब है कि ये मान लो कि इस English Spoken Class जो है, ठीक है, तो इसमें मैं इतने दिनों तक मैं नहीं पढ़ाऊँगा। मैं कोशिश करूँगा कि दो से तीन महीनों में इंग्लिश उसको सिखा के प्रॉपरली उसको जॉब पर भेज दिया जाए। ये स्पोकन इंग्लिश की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब नेक्स्ट पे हम लोग बात करेंगे Airport ऑल। तो गाइस बहुत सारे लोगों का एक ही सपना होता है Airport में जॉब करना, है ना। इसमें चार राउंड होते हैं, ठीक है, तीन राउंड चार राउंड, इवेंट भी आते हैं। बहुत सारे लोगों को इवेंट का नहीं पता होगा, लेकिन इवेंट चलते रहते हैं, जिसको मैं वेन्यू बोलते हैं, कैंपस, ठीक है। लेकिन वहाँ पे जाने के बाद में भी जॉब नहीं मिलता, उसका रीज़न interview में फेल, ठीक है। तो interview में फेल नहीं होना है, वो कैसे नहीं होना है उसका सारा Tips & Tricks मैं बताऊंगा, ठीक है। ग्राउंड स्टाफ हो, केबिन क्रू हो, चाहे एयर होस्टेस हो, चाहे कुछ भी हो, ग्रुप डिस्क्रिप्शन में क्या पूछते हैं आपसे, ठीक है। पासपोर्ट चेकिंग से लेकर तो बहुत सारी ऐसी पोस्ट होती है जहाँ पे आप लोगों को पता ही नहीं होता है। पहली बात तो ये है कि किसी को ये तक नहीं पता होता है कि टिकट कैसे बुक करें, ठीक है। किसी को ये तक नहीं पता होता है कि Airport में जाने के पहले कौन-कौन सी गाइडलाइंस हम लोगों को अपनानी पड़ती है, या फिर उसको ये तक नहीं पता कि वहाँ पे अगर कोई हमसे अगर इंग्लिश में अगर बात कर लिया तो हम उसका जवाब क्या देंगे, ठीक है। तो ये वाली बात होती है, किसी को कुछ पता अगर नहीं होता है, ठीक है, तो मैं उसको बताऊंगा सब कुछ ए टू जेड। बाकी तो यूट्यूब है ही सही, मुझे पता है बहुत सारे लोग बोले बोले हम तो यूट्यूब से पढ़ लेंगे, यूट्यूब से पढ़ तो लोगे लेकिन जॉब नहीं मिल पाएगा जो मैं यहाँ पे दूंगा, ठीक है, क्योंकि मैं दे रहा हूँ कोर्स के साथ प्लस जॉब। ये था मेन बात, ठीक है। Airport ऑल का मतलब मैंने इसलिए लिखा हुआ है यहाँ पे, ऑल का मतलब क्या है कि मैं ऑल इंडिया के जितने भी वेन्यू आएंगे मैं खुद अपडेटेशन करता रहूँगा उसको क्लासेस के अंदर में, ठीक है, और मैं उसमें भेजते जाऊँगा, ठीक है। इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स इसमें डेफिनेटली चाहिए, मतलब चाहिए, लेकिन हिंदी वाले भी इसमें जा सकते हैं। अब वो कैसे जा सकते हैं, वो छोटी सी पोस्ट पे वो जा सकता है, ठीक है। लेकिन एक अच्छी बात होती है कि Airport में एक छोटी सी पोस्ट पे काम करके आप बड़े लेवल पे आप जा सकते हो, ठीक है। तो छोटी पोस्ट हो चाहे बड़ी पोस्ट हो, उसको मत देखो, बस इतना सा देख लो कि भाई मुझे जॉब कैसे करना है Airport में, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग Call center, Call center की तरफ में कि Call center ये क्या है, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे Call center है जहाँ पे इंग्लिश कम्युनिकेशन हाई लेवल होना चाहिए, या फिर अगर हिंदी Call center में अगर जाओगे तो आपका प्रॉपरली हिंदी बोलना सही है, ठीक है। मतलब बहुत सारे लोग अब ये भी बोलेंगे, बोले कि हाँ हमको तो आता है हिंदी बोलना, लेकिन प्रोफेशनल हिंदी किसी को नहीं आती, ठीक है। तो वो भी मैं आपको सिखाऊंगा। interview कैसे क्रैक करते हैं, क्या पूछे जाते हैं, ठीक है, सेल्फ के बारे में या फिर अदर के, या फिर कहीं का भी दुनियादारी का कोई भी अगर क्वेश्चन अगर पूछेगा मैं उसका जवाब देने के लिए तैयार हूँ, ठीक है, क्योंकि ये मेरा खुद का अनुभव है, ठीक है। और मैं अपना अनुभव सभी के सामने मैं लाइव सेशन में भी रख दूंगा। अगर कोई भी अगर एडमिशन लेने वाला बच्चा अगर ये अगर बोलता है कि हमको लाइव में सिखाओ तो डेफिनेटली मैं सिखाऊंगा।
ठीक है, Website Development ये क्या होता है, अब बहुत सारे लोगों ने इसका नाम भी सुना भी होगा, किसी ने नहीं सुना होगा कि ये क्या है। ठीक है, तो गाइज आप लोगों ने देखा होगा, मैं इसका भी प्रूफ बताता हूँ। ठीक है, सबका प्रूफ मैं बताता जाऊँगा। वेबसाइट पे देखना, मेरे खुद का WhatsApp channel और WhatsApp ग्रुप में देखना, 92 WhatsApp ग्रुप चल रहे हैं, उसमें बहुत सारी वेबसाइट आती हैं जो जॉब देती हैं। ठीक है, अब उसमें से कुछ वेबसाइट ऐसी होती है जो अदर लोग भेजते हैं। ठीक है, अब मुझे नहीं पता कि वो जॉब लगती है नहीं लगती, I don't know. ठीक है, लेकिन जो हमारे यहाँ पे जैसे कि पहले जॉब न्यूज़ वाला आया था, एक सीआरडी वाला आया था, ठीक है, कुछ ऐसे एक दो वेबसाइटर जो थे, ठीक है, जिनने जिन्हों जिनको मतलब मैंने खुद ने बोला था कि भाई आप मेरी पोस्ट कर दो, उन्होंने पोस्ट भी किया। ठीक है, फिर मैंने गूगल करके मैंने खुद ने और यूट्यूब करके रिसर्च किया था कि ये लोग वेबसाइट पे वैकेंसी क्यों भेजते हैं, क्यों? क्योंकि वेबसाइट पैसा देता है। कहाँ से देता है? गूगल एडसेंस से। गूगल एडसेंस से पैसा कैसा बनेगा मैं बताऊंगा उसको Website Development करके। वेबसाइट भी बनवा दूंगा, डेटा भी मैं दे दूंगा और उसको दुनियादारी में खुद सिखा के उसका गूगल एडसेंस में पेमेंट आने तक मैं, मैं उसको नहीं छोड़ूंगा। कहने का मतलब है स्टार्टिंग से लेकर लास्ट एंड तक में। ठीक है, डेटा से लेकर तो उसको वेबसाइट डिज़ाइन कैसे करनी वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन मेरे तरीके से बताऊंगा। ठीक है, ज़्यादा ओवर माइंड अगर चलाओगे तो शायद कुछ भी नहीं हो पाएगा। पेमेंट अगर अटक गया एक बार गूगल एडसेंस में तो फिर बोलते रहना, बोलना फिर कि सर ने तो ऐसा कर दिया था। YouTube course क्या होता है, अब इसका तो मेन प्रूफ है, ये मेन वाला कोर्स मेरा ही वाला है। ठीक है, ये YouTube course को आप Work from home में भी आप ऐड कर सकते हो और Work from home में और भी अदर जॉब्स भी है। ठीक है, जैसे डेटा एंट्री का भी काम आया था, ठीक है, कस्टमर केयर में भी था, जियो में भी था, ठीक है, और BPO Call center वगैरह जो भी आता है हिंदी एंड इंग्लिश, ये अदर में भी आएगा। YouTube course क्या है, अब ये है मेरा मेन कोर्स, ठीक है, YouTube course. इसी से मैंने खुद ने YouTube course किया था। ठीक है, मेरे को लगा था तीन महीना से चार महीना YouTube course करने, ठीक है, लेकिन आज आप खुद देखोगे, आपकी मिनी देख लो, job work and L N T देख लो, Mahakal free job देख लो, Mahakal job training देख लो, और वहाँ पे वीडियो और सब्सक्राइबर देख लो कैसे कैसे हैं। ठीक है, मतलब कहने का मतलब मैं खुद यूट्यूब से मैं पेमेंट कमाता हूँ। ठीक है, और मेरा जो दोस्त है जिसका नाम पंकज है, job work and L N T, वो खुद भी पैसा कमाता है। ठीक है, उसको खुद को tips and tricks and thumbnail कैसे बनाए, ठीक है, आ, जो सी टी आर होता है वो क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो उसको नहीं पता थी, जो कि मैंने उसको बताई और आज उसका यूट्यूब से वो खुद भी पेमेंट कमाता है। कौन? Pankaj, job work and L N T. ठीक है, तो YouTube course में मैंने तीन महीने का किया था, लेकिन मैं पंद्रह दिन में से लेकर तो तीस दिन का मैं वक्त दूंगा सभी लोगों को, और मैं स्टार्टिंग का न्यू यूट्यूब चैनल क्रिएट करवा के मैं डेटा में दूंगा, थंबनेल कैसे बनाते हैं, डिस्क्रिप्शन कैसे लिखते हैं, हैशटैग कैसे करते हैं, टैग कैसे करते हैं, वीडियो I Q कैसे चलाते हैं और एनालिटिक्स कैसे चेक करते हैं, ऑडियंस रिटेंशन क्या होता है, मैं सब कुछ उसको बता के मैं उसके अकाउंट में पेमेंट आने तक में मैं उसको डेफिनेटली पूरा एकदम ट्रेंड कर दूंगा। कहने का मतलब है स्टार्टिंग से उसकी यात्रा शुरू होगी, लास्ट तक मैं ख़त्म भी करूँगा। ठीक है, तो बंदा खुद बोल देगा, बोले कि सर अब मैं आराम से मैं पैसे कमा सकता हूँ घर बैठे। ठीक है, डेटा मैं दे दूंगा, उसका दिक्कत नहीं है। ठीक है, सब कुछ मैं खुद ही करूँगा YouTube course के लिए। स्टार्टिंग का एक न्यू यूट्यूब चैनल बना के दूंगा और लास्ट एंड तक मैं उसका पेमेंट उसके अकाउंट में आने तक में। ठीक है गाइस, तो ये था बड़ा इन्फॉर्मेशन।
अब आते हैं Work from home. तो ये क्या है? Work from home में बहुत सारी ऐसी वैकेंसीज आती हैं जहाँ पे आप लोगों ने अमेज़न में भी अप्लाई किया होगा, फ्लिपकार्ट में अप्लाई किया होगा, ठीक है, और आप लोगों ने बहुत सारे ऐसे Call center से लेकर तो एचआर डिपार्टमेंट में आप लोगों ने अप्लाई किया होगा, लेकिन सैलरी या फिर आपका जो भी रहता है interview वो आप मतलब फेल हो जाते हो। कहने का मतलब मैं ऐसा नहीं कर रहा कि आपका कोई बुराई नहीं कर रहा, ठीक है, लेकिन जो रियलिटी वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो उसका तैयारी मैं करवाऊंगा, कैसे घर बैठे पैसे कमा सकते हो, चाहे वेबसाइट हो, चाहे यूट्यूब हो, चाहे बीपीओ हो, चाहे एचआर हो, चाहे Call center हो, चाहे कस्टमर केयर हो, चाहे किसी भी लेवल में, चाहे डेटा एंट्री का काम क्यों ना हो, ठीक है। डेफिनेटली मैं उस बंदे को ऐसा ट्रेंड कर दूंगा, पूरी तरीके से ऐसा पढ़ा दूंगा, मैं उसको बताऊंगा कि Work from home की जॉब कैसे की जाती है, किस टाइप से उसको करना है, प्रोफेशनल बना के बंदे को जॉब में प्रोवाइड कर दूंगा, जॉब फ्री रहेगा, ठीक है। तो ये था इसमें। उसके बाद में हम लोग कुछ और पे इंपॉर्टेंट बात करते हैं, Work from office, ठीक है। बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो जाएगा, लेकिन थोड़ा सा मैं इसको जल्दी से जल्दी ख़त्म कर देता हूँ। Work from office क्या होता है, इसमें बहुत सारी कंपनीज ऐसी होती हैं जो कस्टमर केयर भी बनाती है, <clears throat> है ना, या फिर आप लोगों ने देखा होगा डेटा एंट्री का काम भी आता है जो कि ऑफिस वर्क में आता है, ठीक है, कस्टमर केयर बीपीओ में आता है, एचआर लेवल में भी आता है, ठीक है। तो बहुत सारी कंपनीज ऐसी होती हैं जो वॉइस प्रोसेस, चैट प्रोसेस वगैरह पे काम भी करती है, ठीक है। जैसे कि टे, टेक महिंद्रा पे भी आप लोगों ने काम सुन, नाम सुना होगा, और एक और एयरलाइंस में भी, ठीक है, उसमें भी ऑफिस वर्क वगैरह निकलती रहती है, ठीक है। तो उसमें भी interview क्रैक नहीं हो पाते हैं, ठीक है, या तो कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से नहीं निकल पाते हैं, तो मैं उसको ट्रेंड कर दूंगा इसमें भी। Other Companies ये क्या होता है, मैं बहुत सारी कंपनीज़ की मैं अपॉर्चुनिटी भी उन लोगों को बताऊँगा जो ये वाला कोर्स करेगा Other Companies वाला, तो मैं उसको बहुत सारी कंपनी का मैं एम्प्लॉयर वाले, कहने का मतलब है ठेकेदारी में मैं नहीं डालूंगा, ओनली ऑन रोल जॉब में मैं उसको डालूंगा, ठीक है। बेनिफिट बहुत है इसमें, ठीक है, बेनिफिट बहुत है इसके अंदर में। कहने का मतलब है कि बंदा अगर एक बार अगर लग गया तो उसका जॉब से निकालने का कोई सिस्टम नहीं रहेगा Other Companies में, ठीक है। Other industry में भी ये भी सेम ही है, Other Companies देख लो या फिर Other industry, दोनों सेम ही है, ठीक है। इसमें मैं आपको एक प्रॉपरली एक अच्छा सा मैं जॉब दे सकता हूँ, ठीक है, जिसमें ओवर टाइम अच्छा चलेगा, आठ घंटे छब्बीस दिन का ड्यूटी भी उसको करना पड़ेगा, लेकिन अच्छा खासा सैलरी मैं उसको दिला सकता हूँ, ठीक है। रहने खाने की सुविधा सब कुछ मैं करवा दूंगा। अब आता है दो इंपॉर्टेंट टॉपिक, Metro train और Bullet train. <clears throat> अब ये क्या होता है, बहुत सारे लोगों ने एक ही बात सुनी होगी हमारे इसमें चैनल पे, ठीक है। सबसे पहले जो नाम आता है ना कंस्ट्रक्शन साइट का, है ना, सब लोगों ने एक ही नाम सुना होगा, कंस्ट्रक्शन साइट पे ये लोग जॉब देते हैं, Metro train, Bullet train. लेकिन इस बार में दोस्तों मैं बहुत सारी जॉब्स में ऐसे लेके आऊँगा जो कि Metro train और Bullet train से रिलेटेड में होगी। मैंने पिछली बार में भी बताया था एफ एल एक्स और एफ एक्स का जो भी एग्जाम वगैरह रहता है, ठीक है, फिर साइड इंजीनियर, जूनियर इंजीनियर कैसे बनते हैं, ठीक है, उसका प्रोसेस किसी को नहीं पता है। मेट्रो रेल से लेकर टेक्निकल जॉब तक में मैं उसको हर एक बात बताऊंगा, और कैसे उसमें इंटर होना है, कैसे जूनियर इंजीनियर में जा सकते हो, कैसे सीनियर इंजीनियर में जा सकते हो, कैसे वो विदेश के लिए अप्लाई कर सकता है मेट्रो रेल में एक जॉब पाने के बाद में भी, ठीक है। कहने का मतलब है कंपनीज आप चाहे L&T चुन लो, चाहे इन्फोसिस चुन लो, या चाहे कोई एनसीसी कंपनी चुन लो, कोई दिक्कत नहीं, एनसीसी कंपनी भी इसी फील्ड में आती है, ठीक है। और जो भी टेक्निकल बेसिस पे जो ये जॉब करेगा वहाँ पे मैं उसको पोस्ट बढ़ाने से लेकर तो उसका सैलरी बढ़ाने तक में, ठीक है, अस्सी हज़ार से नब्बे हज़ार रुपया सैलरी होती है इंजीनियर की, उससे भी ज़्यादा हो सकती है, उससे कम भी हो सकती है, ठीक है, लेकिन मेरा जो अनुभव है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो इतना ज़्यादा सैलरी होती है, लेकिन किसी को पता नहीं होता है कि हम लोग कैसे इंटर करें और कैसे हम लोग इसमें जॉब पाएंगे या फिर मुझे क्या करना पड़ेगा, ठीक है। किसी को ये तक नहीं पता होगा कि एफ एक्स या एफ एल एक्स जो भी होता है, ठीक है, वो होता क्या है, किसी को यही पता नहीं होता नेप्स नेट्स होते क्या हैं, उससे कितने लोगों का सिलेक्शन होता है, कैसे सिलेक्शन होता है, इंटरव्यू में क्या पूछे जाते हैं, बहुत सारा। वरना जॉब तो बिना इंटरव्यू के भी मिल जाती है, लेकिन मतलब नहीं है, कहने का मतलब है फ्यूचर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको एक फ्यूचर की एक जॉब दे सकता हूँ, मेट्रो रेल से लेकर तो Bullet train की, ठीक है। इसमें ज़्यादा दिन तक का ये कोर्स नहीं रहेगा, पंद्रह से बीस दिन तक में ये चलेगा, ठीक है। Work from office का भी पंद्रह दिन से तीस दिन, Other Companies Other industries में ये दस दिन का कोर्स रहेगा, खूब से खूब दस दिन, ठीक है, मैक्सिमम में दस दिन मान लो। अदर इंटरव्यूज़ में भी मैंने बता दिया है, ठीक है, interview tips and tricks वगैरह मैं बताऊंगा, ठीक है। Experience भी मैं आपको उनको बता दूंगा कैसे अनुभव लेना है, कैसे यहाँ पे एक इसमें देखना आप tips and tricks other interview और Experience, ठीक है। इसमें मैं आपका एक प्रोफेशनल रिज्यूम में आपको बनवाऊंगा, ठीक है। उसी के बेसिस पे आपको जॉब पे मैं भेजूंगा भी सही, क्या बोलना है वहाँ पे, किससे मिलना है, कैसे आपको जॉब करना पड़ेगा, क्या जॉब के अंदर में क्या-क्या वर्क रहेगा, मैं सब कुछ इन्हीं में बताऊंगा, ठीक है। ITI course मैंने यहाँ पे लिखा है, घर बैठे आप आईटीआई कर सकते हो या फिर आईटीआई के साथ में आप जॉब भी कर सकते हो, ठीक है। कहने का मतलब है मेरा course plus ITI plus job, on roll job रहेगा, पर्मानेंट जॉब रहेगा, निकालने का कोई सिस्टम नहीं रहेगा। आईटीआई का एनसीवीटी मान्यता प्राप्त आपको कोर्स का वो मिल जाएगा, आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, आईटीआई एनसीवीटी मान्यता प्राप्त। गवर्नमेंट जॉब में भी आप अप्लाई कर सकते हो उससे, ठीक है, मतलब कि कोई भी फेक और फर्जी वाला सर्टिफिकेट नहीं रहेगा, ITI course रहेगा, ठीक है। उसके लिए आप मुझसे संपर्क कर सकते हो, उसका कितना फीस रहेगा एडमिशन का मैं आपको बता दूंगा। नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन में देखो, आ, तीनों कोर्स को मैं दो तीन में बता दूंगा, डिप्लोमा इन बीवोक एंड एक और होता है डीवोक, ठीक है। तो ये डिप्लोमा कोर्सेज अगर किसी को करना है तो मुझे बता देना, ठीक है। डिप्लोमा कोर्सेज करने के बाद में भी आप बहुत सारी कंपनी से आप आ, ये कर सकते हो, लेकिन मैं दूंगा डेफिनेटली कि आप कंपनी पेरोल पे आप जॉब करो, डिप्लोमा करो चाहे आईटीआई करो चाहे Bvoc course करो, ठीक है। तो ये होते हैं, मैंने इसके बारे में मैंने बता दिया है अभी डिटेल्स, ठीक है। इसमें भी कोई कन्फ्यूज़न होगा तो मुझे डेफिनेटली बता देना, ठीक है। अब आता है CNC मशीन और customer care, <clears throat> main important topic customer care, ठीक है। बहुत सारे लोगों ने देखा ही होगा, है ना, Call center वगैरह है, कस्टमर केयर है ना, वॉइस प्रोसेस में भी आता है, चैट प्रोसेस में भी आता है, अदर अदर में आता है, हिंदी में भी आता है, इंग्लिश में भी आता है, ठीक है। तो उसमें जॉब करने से कितना फ़ायदा होता है, क्योंकि उसमें इंसेंटिव बहुत होते हैं, ठीक है। अगर टारगेट वगैरह बिना टारगेट पे भी आप काम कर सकते हो, ठीक है। बहुत सारी कंपनीज कस्टमर केयर की जॉब निकालती हैं, आज बहुत सारे लोग कस्टमर केयर बन के बैठे हैं। आप कहीं पे भी आप फ़ोन घुमाओगे कस्टमर केयर को ही कॉल लगेगा, ठीक है। कहने का मतलब है कस्टमर केयर को कॉल करोगे तो कोई ना कोई फ़ोन उठा ही लेता है, वो कस्टमर केयर ही होता है। वो कैसे बनना है, कैसे बनोगे आप लोग, वो मैं आपको बताऊंगा कोर्स के अंदर में, ठीक है। अभी मैं बेसिकली बता रहा हूँ, ठीक है। और कोर्स, इसका कोर्स का अवधि जो रहेगा कस्टमर केयर का ज़्यादा दिन तक का नहीं रहेगा, खूब से खूब पंद्रह से बीस दिन, ठीक है, मैक्सिमम पच्चीस दिन मान लेना, लेकिन इससे ज़्यादा मैं जाने नहीं दूंगा, ठीक है। तो इतने दिन में अगर आपको एक बेहतर अगर जॉब अगर मिल रही है तो कोई दिक्कत नहीं है। आपने इलेवंथ पास की होगी, ट्वेल्थ पास की होगी, सब में एक एक साल लगा था, लेकिन आप जॉब प्रॉपरली नहीं मिल पा रहा है, लेकिन मैं यहाँ पे पंद्रह से बीस दिन में मैं आपको एक प्रॉपरली जॉब दे के दूँगा, ठीक है। और मैं खुद ही दूंगा जॉब, जॉब निःशुल्क रहेगी, निःशुल्क रहेगी, ठीक है। तो गाइज ध्यान रखें, ये वाला कोर्स आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर किसी को अगर ज़रूरत है तो डेफिनेटली आप शेयर भी कर दो, ठीक है। और जिसको अगर नहीं करना है तो वो ठेकेदारी की जॉब में जा सकता है, ठीक है। ठेकेदारी की जॉब मैंने बहुत सारी बनाई है, देख लो। नहीं मैंने भी अगर नहीं भी बनाई हो तो आप किसी और अदर यूट्यूब चैनल पे भी आप देख लेना। ठेकेदारी की जॉब हर कोई कर सकता है, एक साल करेगा, दो साल करेगा, तीन साल कर लेगा, उससे ज़्यादा करेगा नहीं और भाग जाएगा, फिर दूसरी जॉब के लिए भटकेगा, तो वो वाला काम इधर नहीं चलेगा, ठीक है। CNC machine operator का भी अभी जो है कोर्स चालू है, ठीक है, उसके लिए भी आप एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। इसमें आपको सैलरी काफ़ी ज़्यादा मिल जाएगी CNC मशीन में, कस्टमर केयर में बहुत सारी सैलरी मिल जाएगी, ठीक है। मैंने यहाँ पे नंबर दिया हुआ है मेरा, ठीक है। कोर्स के बाद बीस से पचास हज़ार रुपये आराम से कमा सकते हैं। पचास हज़ार सिर्फ वही कमाएगा जो हाई लेवल Experience के आधार पर रहेगा, ठीक है। मैं फ्रेशर को इतना सैलरी तो दिलवा दूंगा, लेकिन उसको अनुभव होना ज़रूरी है। लेकिन उसके लिए लगेगा क्या, उसका कम्युनिकेशन स्किल्स, बहुत सारी चीज़ें उसको ऐड करना पड़ेगा अपने कोर्स में, ठीक है, जो कि मैं ऐड करवाऊंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट बेस्ट भर्ती में, ठीक है। मैंने नंबर दिया हुआ है, ठीक है, एडमिशन चालू है, कॉल करके या फिर WhatsApp के माध्यम से आप मुझसे बात करके पूछ सकते हो सब कुछ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट बेस्ट भर्ती में दोस्तों।